नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaWatch, मैं हूं आपके साथ श्रुति श्रीवास्तव। शुरुआत करते हैं खबरों से। लोकसभा चुनाव 2019 में सभी पार्टियां चुनाव प्रचार करने में जुटी हैं। वहीं पीएम मोदी और पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी आज आमने सामने होंगे। आपको बता दें कि पीएम मोदी आज पश्चिम बंगाल में रैली को संबोधित करेंगे। साथ ही ममता बनर्जी भी पश्चिम बंगाल में आज अपने चुनावी अभियान की शुरुआत करेंगी। भाजपा के सूत्रों ने कहा कि मोदी उत्तर बंगाल के सिलीगुड़ी और कोलकाता में दो रैलियों को संबोधित करेंगे। दूसरी तरफ ममता बनर्जी कूच बिहार जिले के दिनहटा में जनसभा को संबोधित करके अपने चुनाव अभियान की शुरुआत करेंगी। तो आपको बता दें कि आज ममता के गढ़ में मोदी जी और ममता बनर्जी आमने सामने दो रैलियों को संबोधित करेंगे और उसी परेड ग्राउंड से संबोधित करेंगे जिस परेड ग्राउंड पे 19 मार्च, अ, 19 जनवरी 2019 को ममता ने 25 विपक्षी दलों के साथ मंच साझा किया था और उसी ग्राउंड से ममता बनर्जी ने हुंकार भरी थी और मोदी को ललकारा था, कहा था कि मोदी में अगर इतना दमखम है तो इस परेड ग्राउंड से रैली करें और 15 लाख की भीड़ जुटाएं। और उसी क्रम में आज जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परेड ग्राउंड में रैली, पहली बार रैली को संबोधित करने जा रहे हैं, तो आपको बता दें कि 1500 लाउड स्पीकर, 150 एलईडी प्लेटफॉर्म्स लगाए गए हैं ताकि जो हुंकार थी, जो, जो ममता ने जो मोदी को ललकारा था उस ग्राउंड से, उस ग्राउंड की चुनौती को पूर्ण करने के लिए आज ममता के गढ़ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विराजमान होंगे और जनसभा को संबोधित करेंगे। 42 सीटें लोकसभा की कितनी ज्यादा महत्वपूर्ण है भाजपा के लिए, क्योंकि सातों चरण में पश्चिम बंगाल ऐसा है जिसका सातों चरण में चुनाव होना है। प्रथम चुनाव आपको बता दें कि 11 अप्रैल से शुरू है, कुछ दिन बाकी हैं सभी पार्टियों के लिए। इस बीच सभी पार्टियां सक्रियता से काम कर रही हैं, एक्टिव मोड में आ चुकी हैं। आज सबसे दिलचस्प बात कि जहां ममता बनर्जी एक तरफ रैली को संबोधित करेंगी, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी टीएमसी और बीजेपी का आमना सामना देखने वाली बात यह है कि कौन किसके शब्द किस पर भारी पड़ेंगे आज ममता के गढ़ में यानी कि वेस्ट बंगाल में। तो आपको बता दें कि ममता के गढ़ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भरेंगे हुंकार। कोलकाता के परेड ग्राउंड में रैली, परेड ग्राउंड में मोदी की ये पहली रैली होगी। रैली को भव्य बनाने के इंतजाम 1000 लाउड स्पीकर में सुनाई देगी मोदी का भाषण। 150 एलईडी स्क्रीन लगाई गई है। 30 फीट बड़ा पीएम मोदी के लिए तैयार किया गया है मंच यानी कि स्टेज। मोदी के, अ, स्वागत के लिए यहाँ पर कोलकाता में करीब सवा तीन बजे मोदी करेंगे रैली को संबोधित और कोलकाता से पहले सवा ग्यारह बजे करीबन सिलीगुड़ी में पीएम मोदी का भाषण। अब थोड़ा सा अगर आपको पीछे लेके चलते हैं तो 1972 में आपको बता दें कि इंदिरा गांधी ने भी इसी परेड ग्राउंड से हुंकार बढ़ी थी बांग्लादेश को स्वतंत्र कराने के लिए। यहीं से, इसी परेड ग्राउंड से इंदिरा गांधी ने भी रैली को संबोधित किया था। यानी कि ये परेड ग्राउंड उसी ग्राउंड की तरह है जैसे कि रामलीला मैदान। इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है वेस्ट बंगाल का ये परेड ग्राउंड। तो आज प्रधानमंत्री ने आपको बता दें कि पहले भी कोशिश की थी इस ग्राउंड से जनसभा को संबोधित करने के लिए, लेकिन ममता बनर्जी ने अपने गढ़ में, उस ग्राउंड में बीजेपी को इजाजत नहीं दी थी हेलीकॉप्टर उतरने की, जनसभा को संबोधित करने की, रैली को संबोधित करने के लिए। लेकिन आज वो मौका आ गया जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस पैरल ग्राउंड, उस परेड ग्राउंड में पहुँच चुके हैं और और आपका इंट्रोडक्शन परिचय करा देते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हमारे गेस्ट रजा रिजवी, वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद हैं। आपका स्वागत है सर। रजा रिजवी जी, आज वो मौका आ गया जब बीजेपी और ममता बनर्जी आमने सामने दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे उसी परेड ग्राउंड से जहाँ 19 जनवरी को ममता बनर्जी ने हुंकार भरी थी 25 विपक्षी दलों के साथ।
धन्यवाद। ये सही है कि भारतीय जनता पार्टी 2019 के चुनाव को देखते हुए पश्चिम बंगाल में अपना धीमे धीमे पैर पसार रही थी और पैर पसारने के लिए उसने कई प्रोग्राम किए। आप देखिए, अमित शाह जी गए, कई प्रोग्राम किए और हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी भी बाई रोड हेलीकॉप्टर से उस बॉर्डर पे गए पश्चिम बंगाल के, और पश्चिम बंगाल के बॉर्डर पे हेलीकॉप्टर लैंड करने के बाद वो फिर बाई रोड जो है वो अपने जहाँ पर उनको जो है स्पीच देनी थी, भाषण देना था, तो बाई रोड वो गए। लेकिन जब भी भारतीय जनता पार्टी का प्रोग्राम होता था तो ममता बनर्जी जो वहाँ की चीफ मिनिस्टर हैं टीएमसी की, उन्होंने बार बार जो है भारतीय जनता पार्टी को रोकने की कोशिश की। कभी हेलीकॉप्टर लैंड होने नहीं दिया, कभी जो है वो पब्लिक मीटिंग की परमिशन नहीं दी, तो उससे रोक लगाया कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ काम न कर सके। और भारतीय जनता पार्टी का ये अपना चिंतन था, ये अपनी सोच थी कि हम वेस्ट बंगाल में जहाँ हम अच्छा नहीं कर सकते हैं, जहाँ हम हमारा अच्छा होता ही नहीं है, तो उस राज्य में हम जा कर के अच्छा कर सकें। तो इसके लिए भारतीय जनता पार्टी ने बहुत तेज़ी से और बहुत पहले से, यानी 2019 के चुनाव से 2017 से हमें लगता है कि अंदर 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 बहुत काम इन्होंने करना शुरू किया। और हमें जैसा एज ए जर्नलिस्ट हमें जानकारी है कि संघ के लोग जो आरएसएस के लोग हैं वो कई सालों से, चार पाँच साल से वहाँ जो है वो अपना धीमे धीमे चना चबैना लेकर के गांव देहात में अपने जो मैनिफेस्टो है, अपना जो उनका कार्य है वो कार्य वहाँ कर रहे हैं।
हम्म।
हमें लगता है ममता बनर्जी को ये बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं, क्योंकि जो संघ के कार्यकर्ता हैं वो ऐसा आपस में मिल जाते हैं कि लोगों को जल्दी समझ में नहीं आता ये संघ का कार्यकर्ता है कि अपना साथी है, और वहाँ पर वो काम करके ज़मीनी हकीकत पे।
ठीक बात।
और ये वेस्ट बंगाल इसलिए ज़्यादा ज़रूरी भारतीय जनता पार्टी के लिए है कि अगर मान लीजिए उत्तर प्रदेश से नुकसान होता है, मान लीजिए अगर मध्य प्रदेश से कुछ नुकसान होता है, राजस्थान से नुकसान होता है, तो ये नया राज्य है। इस नया राज्य में अगर भारतीय जनता पार्टी कुछ अच्छा करके चली आती है तो उसकी भरपाई कहीं ना कहीं होगी। लेकिन ममता बनर्जी जो हैं वो एक ज़मीनी हकीकत की लीडर हैं। वो अपने को ऐसा समाज में पेश करती हैं कि वो आप, आप देखिए कि वो जब अपने कार्यालय भी जाती हैं तो अपने उसी मारुति से जाती हैं, और जब साड़ी पहनती हैं आप देखिए इतनी सिंपल से रहती हैं कि हर आदमी समझता है कि ममता दीदी हमारी दीदी हैं।
हम्म।
तो ये जो राजनीतिक गुण उनके पास है कि हर आदमी अपना समझता है, ये राजनीतिक गुण उनको वहाँ मजबूत किए हुए और इसी इसीलिए जो है वो देखिए कि वहाँ दोबारा जो है चीफ मिनिस्टर बनी और अच्छे तरीके से बनी।
ठीक बात है।
और यही इनका वो है जो परेड ग्राउंड है, जाहिर सी बात है अभी आपने भी कहा कि परेड ग्राउंड में सभी विपक्षों को इकट्ठा करके उन्होंने वहाँ से एक हुंकार भरी थी और सब अच्छे विपक्ष के जितने भी नंबर एक के फ्रंट लाइन के लीडर हैं सब लगभग वहाँ पर मौजूद थे। तो ये सही है कि ममता बनर्जी का वहाँ अभी नशा उतरा नहीं है, उनका जो है नशा आम जनता में है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी केंद्र में सरकार होने की वजह से और बार बार जाने की वजह से ये भी इग्नोर नहीं किया जा सकता भारतीय जनता पार्टी वहाँ कमज़ोर होगी। अगर भारतीय जनता पार्टी को कुछ भी मिलती है तो खोना वहाँ नहीं है, वहाँ उनको पानी पाना है, और ममता बनर्जी को वहाँ खोना है, वहाँ पाना नहीं है।
ठीक बात है। लेकिन अभी रजा जी जैसे आपने कहा कि नशा नहीं उतरा है तो बीजेपी आमने सामने, क्योंकि अभी तक टीएमसी और बीजेपी का आमना सामना नहीं हुआ था, दोनों दिग्गज आज आमने सामने होंगे। आपको लग रहा है कौन किस पर भारी पड़ेगा, या फिर नशा उतारने के लिए बीजेपी ऐसा क्या बोलेगी कि वो ममता बनर्जी का जो वहां पर माहौल है वो कम पड़ जाए, फीका पड़ जाए?
देखिए, नशा उतारने के लिए तो बहुत से पहले भारतीय जनता पार्टी ने किसानों के लिए एक अनाउंस किया चुनाव से पहले कि साहब दो हज़ार रुपये उनको हम देंगे।
हम्म।
तो जाहिर सी बात है जो वहाँ के किसान हैं उनका उनका ज़रा से टीएमसी से लगाव कम हो, ममता बनर्जी से कम लगाव हो, इसके लिए उन्होंने एक अपना जो है चला टेन परसेंट आरक्षण की बात की, जो उच्च जाति के लोग हैं वो अपना किसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी से जुड़े, तो कुछ ना कुछ जो नशा देने की कोशिश की है भारतीय जनता पार्टी की। लेकिन वहाँ जो पश्चिम बंगाल की राजनीति है और पश्चिम बंगाल के जो वोटर हैं वो ज़रा दूसरे मिजाज के लोग हैं। वहाँ के वहाँ के वोटर आप समझिए जो शहर के अंदर काम करते हैं वो बिहार के उत्तर प्रदेश के बहुत हैं।
ठीक बात है। हम्म।
तो अब भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से काम करती है कि उत्तर प्रदेश के वोटर और बिहार के रहने वाले वोटर वो किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ते हैं।
हम्म।
जैसे आप देखिए कि महाराष्ट्र के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर उत्तर प्रदेश के बहुत से लोग हैं, वहाँ बिहार के बहुत से लोग हैं। तो अब, अब उसका ये कारण भी हुआ कि शिवसेना के जो चीफ हैं उनको ठाकरे को यहाँ आना भी पड़ा अयोध्या, पहली बार आना पड़ा कि उत्तर प्रदेश का जो वोटर है वो महाराष्ट्र में इनकी पार्टी से जुड़ा रहे।
तो ये कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश और बिहार के वोटरों को अगर भारतीय जनता पार्टी साधती है तो वहाँ टीएमसी कमज़ोर होगी।
और शायद एक चीज और है रजा जी, क्योंकि ममता दीदी ने जिस तरह 19 जनवरी को ये हुंकार भरी थी और बीजेपी को कहीं ना कहीं ललकारा था कि उस परेड ग्राउंड में 15 लाख लोगों की भीड़ जुटाना, शायद बीजेपी ने उस चैलेंज को अब एक्सेप्ट करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि 1000 लाउड स्पीकर, 150 एलईडी बल्ब लगाना, क्या उस चैलेंज को एक्सेप्ट कर कर आज बीजेपी उस ग्राउंड में 15 लाख की भीड़ जुटा पाएगी अपने दमखम पर?
हमें लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जितनी टीएमसी के नेता ममता बनर्जी ने भीड़ इकट्ठा की थी, उतनी भीड़ इकट्ठा करना मुश्किल होगा, लेकिन भीड़ रहेगी और अच्छी भीड़ रहेगी।
हाँ,
लेकिन उस तादाद में पंद्रह लाख के बराबर भीड़, क्योंकि टीएमसी की जो नेता है ममता बनर्जी, जाहिर सी बात है कि वहाँ की चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन अब चुनाव हो रहा है, चुनाव होने के बाद हर चीज़ जो है वो निर्वाचन आयोग के हाथ में आ जाता है, शासन प्रशासन बिल्कुल पंगु हो जाता है, कुछ कर नहीं सकता है। तो अब अब वहाँ पर मुख्यमंत्री कोई ऐसा कार्य नहीं कर सकेंगी कि जिससे उनके वहाँ जो है वो कार्यक्रम में कोई व्यवधान हो सके या कोई रोक लग सके, क्योंकि निर्वाचन आयोग की जिम्मेदारी है।
ठीक बात है। हम्म,
लेकिन हमें लगता है कि पंद्रह लाख लोगों की भीड़ इकट्ठा करना बहुत मुश्किल भी होगा, और पंद्रह लाख की भीड़ भी इकट्ठा करती होती है तो वो पंद्रह लाख की भीड़ का खर्चा किस कैंडिडेट के उसमें जुड़ेगा, जो सब जितने लोकसभा के लोग हैं, हाँ उसमें वो खर्चा जुड़ेगा कि वो खर्चा कैंडिडेट में जुड़ेगा कि वो खर्चा पार्टी में जुड़ेगा, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है।
ये सबसे बड़ा प्रश्न, ठीक बात है, ठीक है, ठीक बात है। तो आपको बता दें कि आज प्रधानमंत्री ममता गढ़ में पहुंचने वाले हैं। आमने सामने की टक्कर कौन किस पे भारी पड़ेगा ये आपको हम तीन बजे बताएंगे।